हम आब आगिधो की हलो एब्रीवन वेलिकमं बेक्टूस चैनल और आज में कोई माझ पूपिक्स किस्प्लिइंग नीकर्ने जारू नाही कोई लेसन एक्स्प्रेंग करने जा रहा हूं ना ही ग्रामर टॉपिक बल्कि मैं ये वीडियो इस्पेशली नाइन स्टेंडर के स्टूडेंट को डेडिकेट कर रहा हूं क्योंकि उनके लिए मैंने कुछ कुछ फुष्टन में तो बुल देना मैच वान मैच टूख हसकर जो लेसन से उनमें कुछ प्रैक्टिस सेट से अगर आपने वह उप्जवने क्या हो मैंने कई बार अपने टीचिंग करियर में ये चीज़ ऑप्जव किया है कि जबी एक प्रैक्टिस सेट होता है उसमें चार कुष्टन मेंसे चार कुष्टन दिये जाते हैं उसमें से एक कुष्टन ऐसा होते हैं जो बहुत ही यूनिक वे में उलक देते हैं और वो जब आप सौल करते हैं आप लोगो बहुत ही difficult लगने लगता है इस्टार्ट उसके बाद आप समझ जाते होब ये प्रहा सा भुम फ चल रहा है, तो मैं 1 से लेके 4 तक जितने lessons है, Math 1 में, पहले वो discuss करूँगा, Unique questions मतलब यह नहीं कि इंपोर्टेंट का कोई questions है, आप लोगों को importance का बहुत लगा हो रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं, मैं तो चाहते हो कि आप पूरा का पूरा बुकी करके जाओ, कभी-कभी क्या होता है कि चार lesson में से एक lesson, एक lesson कहीं ना कहीं, आपको लगता है कि यार बहुत देर हो गई, अभी आप लोगों को बहुत लेट नाइट हो जाते हैं, फोर्थ लेजन कहीं मिस हो गया, तीनो चारो में से एक lesson कहीं मिस हो गया, तो आप लोगों को लगता है कि अभी क्या करो, तो तभी ओला option आप plan भी चूज कर सकते हैं, जो मैंने अपको unique questions लेखने को कहा है, लेकि इसका मिलब यह नहीं, यह unique questions मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मैं अपने tuition में बच्चों को पढ़ाता हूँ, तो मैं वो सब observe भी करता हूँ कि एक एक सम किस तरह से हैं, कुछ easy है तो थीख, लेकिन वो easy के बीच में कुछ difficult और unique type questions लोग put out करते हैं, तो सबसे पहले मैं request करूँ हूँ है कि आप सभी match 1 का textbook open करें, तो sets से लिखे sets, तो आज हम कॉनसे unique questions discuss करेंगे, sets, real numbers, polynomial, ratio proportion, 4 lesson, match 2 के बारे में इसके बाद discuss करूँ हूँ, पहले हम match 1 के बारे में जो है वो देखेंगे, तो आप लोग pencil लेकर के बैटेगा और textbook, तो पहले page number 3 open किजिए practice set 1.1 में, देखिए इसमें तो सब कुछ थीक है, लेकिन में को थोड़ा अलग यहां पर कौनसे लगा 1.1 में, main question number 3, देखिए main question number 3 में आप देखो तो वहल आप tick mark कीजिए, main question number 5 भी आप tick mark कीजिए, मुझे थोड़ा अलग लगा, it is easy but then do, 3, 5 वो tick mark कीजिए, उसके बाद practice set 1.2 open कीजिए, वहां पर question number 3 में जाहिए, okay question number 3 में sub question 3, page number 6 में जो बहुती नीच्चे question number 3 दिया गया है, उसमें जो third वाला है, third sub question, c is equals to, c is the set of x such that 5x minus 2 is equals to 0 and x is the element of n, natural number भी होसा, तो वह mark कीजिए, थोड़ा अलग लगने, unique type है, उसके बाद question number 4 में देखे, question number 4 में आज सच तो कुछ नहीं है, yeah, it is okay, तो मैं को यहां पर सिव एक ही question देखने हूँ मिला, तो please इसको importance मत consider कीजिए, थोड़ा अलग type, unique type questions है, मैं बार-बार यही चीज़ कह रहा हूँ, please समझो, मैं तो तो तुम लोग important समझ बैट गया, फिर band बजेगे, ने-ने-ने, one moment, wait a second, question number 3 का दो आपने लिखा, यहाँ पर मैंने मिस्किया, question number 4 अगर आप देखो, question number 4, practice set 1.2 में, page number 7, page number 7 में आप 4th question देखो, वहाँ पर के बाद, practice set 1.3 open कीज़ेगा, page number 11, यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखो, question number 3 देखो, question number 3, U is equals to 1, 2, 3, 4, 1, 3, 7, 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, वो अला, P is equals to 1, 3, 7, 10, तो उसमें लिखा है, न, then show that, तो देखो, लाश में, कौनर में क्या लिखे देखो, sub question, by when diagram के बाद, sub question 2, third question का sub question 2, verify P, compliments, compliment is equals to P, वो दिकर, उसपे tick mark करना, I repeat, practice set 1.3 में, question number 3 का sub question 2, verify P, compliment is equals to P, थोड़ा unique type लगा, थोड़ा अलग लगा, इसके लिए में आप लोगो tick mark करने के लिए रहो, और question number 4, question number 4 tick mark करने, वो पूरा tick mark करने, वो पूरा tick mark करने, main question number 4, practice set 1.3, question number 4, ये हो गया, और उसी में question number 6 भी tick mark करने, all right, question number 6, ठीक है, वो भी करने, या, और question number 7 भी tick करो, okay, 4th, 6th, 7th, और 3rd, 4th, 6th, 7th का पूरा आपको tick mark करने, 4, 6th and 7th, 3rd वालर में आपको से वो वेरिफाय, piece, compliment, compliment is equal to P, वो tick mark करने, उसके बाद, practice set 1.4, open करने, page number 16, उसमें आप question number 2 tick mark करने, वो थोड़ा अलग है, question number 2 and 4, all right, question number 2 and 4, वो tick mark करके रखना, थोड़ा सा अतरंगी type, कुछ sum है, तो इसके लिए मैं कह रहा हूँ, आप लोगो tick करने के लिए, so, अब हम देखेंगे, यह real numbers का lesson, उसमें practice set 2.1, अगर आप देखने जाओ, तो उसमें जो question number 3 है, उसको आप tick mark करना, वो थोड़ा सा different type, different type तो नहीं, बल्कि कुछ लोगों के लिए, वो easy होगा, लेकिन कुछ average students के लिए, यहाँ पर कुछ उनको difficulty face करने पढ़ेंगे, solve करते हुए, बाकी कुछ नहीं, यह हो गया, उसके बाद, practice set 2.2, everything is important, okay, practice set 2.2 देखना न मत बुलना, वो वाला बहुत ही important है, वो वाला जा क्या आप रेफर करना, पूरा practice set, वो tick mark करना, practice set 2.3, search के उपर है, practice set 2.3 का आप धियान से देखना, page number 30, इसमें जो question number 3 है, okay, main question number 3 में 5 and 6, उसको tick करना, question number 3 में जो हैं अंदर 5 and 6, 5 root 22, 7 root 33, और वो जो 6th वाला है, 5 root 5 और root 75, वो वाला दोनों tick करना, 5th और 6th, question number 3 में 5th और 6th tick करना, question number 4 में जाना उसके नीचे, okay, 4th और 5th पर tick मानना, okay, 4th and 5th पर tick मानना, question number 4 में 4th and 5th, okay, root 112 और root 162 और root 162 और, फिर, बागी सब ठीक है, तेको यहाँ पर, question number 6 में जाईए, students, question number 6 में, all right, question number 6 में 4th वाला, root 7 minus 3 upon 5, root 7 plus, 2 root 7, क्योंकि वो fraction वाला है, मैं इसके लिए वो consider कर रहा हूँ, otherwise में नहीं करता, okay, question number 6 में 4th वाला, इसके question number 7 full, question number 8 full and rationalized the denominator, question number 9, okay, 7, 8 और 9 पुरा, पुरा का पुरा अलग टाइप है, all right, 7th, main question 7, main question 8 और main question 9, नहीं, ठीक है, doubt clear, उसके बाद, doubt clear नहीं, मैं doubt clear इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे को फिर, मैं नहीं चाहता है कि कोई student गलत questions पे टिक करें इसके बदे, फिर है, practice at 2.4 students, वो देखना, page number 32 पे, उसमें multiply का जो question है, question number 1 पे, जो third वाला है, question number main, question number 1 का third वाला, उसको टिक माग करना, all right, question number 1 का third वाला, उसके question number 2 है, उसमें fourth वाला, वो टिक करो, all right, I repeat again, practice at 2.4 में, question number 1 का third वाला, उसको टिक करना है, और question number 2 पे, वो टिक माग करो, फिर हम चलते, practice at 2.5 की तरफ, page number 33 में, page number 33 पे अगर आप देखो, तो second question है, solve, उसमें जो third और fourth है, उसको टिक करना, okay, question number 2, practice at 2.5, page number 33 में, question number 2, उसमें third और fourth को टिक करके रखना, तुकिया, वो थोड़ा सा अलब type लगा, इसके लिए, तो हमारे दो lessons, जो भी थे, वो discuss होगे, जो भी unique type questions थे, अभी polynomials की तरफ बढ़ते, practice at 3.1, practice at 3.1, page number 39, इसमें अगर आप देखो, तो question number 1 है, उसमें first और second को टिक करना, main question number 1, first and second, okay, y plus 1 upon y, and second one, 2 minus 5 root x, okay, दोनों को टिक करना, और question number 2, write the coefficient of m3 वोला, उसमें, पहला वाला टिक करना, m3, okay, वहाँ पर बहुत से बच्चे लोग यहाँ पर silly mistakes करते, यहाँ उन्हों लोग इसके लिए मैं टिक करने बोलगा, पहला वाला, m3 उसको टिक करके रखो, ठीक है, उसके बाद question number 4 देखो उसी practice set में, page number 40 पे, question number 4 पे, first वाला, okay, first, 7th and 8th, okay, main question number 4 में, first, 7th and 8th, तीनों को आप टिक कर लेना, all right, so moving on, बाकी सब्तों थीक हैं याँ बर, next practice set, 3.2, page number 43, यहाँ पर, अरे बाल पुरा set बिगड़ गड़िया, तो लिए कोई बात ने, 3.2 में, पहला question वो टिक मा कर लेना, question number 1, वो थोड़ा objective वे में पूछेंगे, तो कर लेना तुम लो, question number 1 देख लेना, क्या बता, ऐसे sums से आ जाते हैं, फिर question number 5 को टिक करना, क्योंकि वो पिछले साल का repetitive question है, okay, division of polynomials हो ही है, तो उसको भी आप एक बार से, एक बार अच्छे से कर लेना, sums, उसके बाद question number 6, वो भी आप देख लो, okay, first, fifth and sixth, यह तीनों वो टिक करना है, बागी कुछ नहीं, उसके बाद next practice set which is practice set 3.3, उसमें, आच्छा, यह practice set पूरा का पूरा important है, because synthetic division method तो easy है, एक बार में आप समझ जाओगे, लेकिन linear division method is very difficult, you all have to practice it, वो एक बार, दो बार में नहीं समझ में आएगा, आपको कही बार practice काना पड़ेगा, तब जाके आप, कही नहीं कही है, स्वम अच्छे से कर सकते हो, so I prefer practice set 3.3 में पूरा का पूरा mark करने बोलू, that will be better, तो पूरा का पूरा mark कीजिए, उसके बाद 3.4, practice set 3.4 students, that is a very easiest practice set but, but question number 3 थोड़ा सा अलग है, तो वो mark कर लेना, question number 3, okay practice set 3.4, page number 48, third one, okay just tick out, tick कर देना, tick out बोल रहा, ticket बोल देता, sorry, sorry cringe हो रहा है सब, उसके बाद, practice set 3.5, यहां पर, यहां पर अगर आप देखो, थो, fourth question, question number 4 को tick करना, or question number 12, 13, 4, 12 and 13, यह तीनों को tick करना, बाके सब भी important है, लेकिन वह as such repetitive, थोड़ा same same type है, लेकिन यह जो fourth है, fourth one is also okay, but still I prefer to just do that some, fourth one is same type है, लेकिन मैं just mark कर रहा हूँ, 12, 13 is very important, 4, 12 and 13 कर रहा हूँ, fourth one, if you get one sum, आप समझ जोगे बाकी पुरा practice set आपके हाथ में, 4, 12 and 13, okay, just mark कर लेना, उसके बाद practice set 3.6, it's a very different type of practice set, इसमें page number 54, उसमें अगर आप देखो तो question number one में, main question number one में, third, tick करो, page number 54 में, third one, third, fifth and sixth, okay, third, fifth and sixth, okay, third, fifth and sixth, okay, third, fifth and sixth, tick mark करो, उसके बाद next page, देखो 55, page number 55 में अगर आप देखोगे, question number two, वह मैं चाहता हूँ कि आप पुरा का पुरा sum करो, you'll do the whole sum, okay, पुरा practice set important है, आप तिक मा कर लेना, पुरा practice set, question number two, पुरा practice set ने, question number two, पुरा important है, लेकिन उसमें जो toughest चीज़ है, two sums, toughest sums है, वह है fifth, okay, fifth and seventh, okay, मैं यह ही कहना चाहता हूँ कि page number 55 में, question number two है उपर की तरफ, वह सारे sums important है, सारे sums आपको practice करने पड़ेंगे, एक दो बार में आप में तोड़ा सा silly mistakes करो, या तो बहुत सारे silly mistakes कर सकते हो, तो sum में आपको difference हो साएगा, फिर answers wrong आएंगे, marks cut हो सकता है, लेकिन यह जो question number five और five और seventh है, वह थोड़ा सा unique type sum मुझे लगा, तो वह आप tick mark कर सकते हो, ऐसा उसके अंदर ही, और यह main question को भी आप tick करके रखो, तो यहां पर हो गया मेरी तरफ से question, lesson number three, one, two and three completed, now lesson number four which is the biggest lesson on this, in this textbook which is ratio and proportion, इसका वीडियो बनाते मनाते मेरी हलत खराव हुईती मिझे याद है, because एक एक वीडियो बनाते बनाते और मैने ऐसे टाइम पर शूट किया था, वीडियो मतलब गर्मी के टाइम पर और अगर आप यह room देखो तो इसमें बिल्कुल ventilation बराबर का ventilation भी नहीं है, और जब आप थोड़े देर दस मिनिट तक वीडियो शूट continuously करते हो, तो मोबाल जो मैं जिस मोबाल से मैं शूट करना अभी इसमें बहुत गरम हो जाता है, एक बार तो ऐसा हुआ था कि मैं पूरा 8 का से लेगर 7 तो 6 का करने गया था, पूरा ब्रेक लेते रहे बातचीत करेंगे, तो मेरा जो सेलफीश टिक से मैं थोड़ा सा किया करता था ऐसा स्टैंड अगे तो वो पूरा का पूरा ऐसा बोलते ना रबर का था वो जल गया था, बनलब पूरा ऐसा पिगल टाइब गया था, मोबाल इतना गरम हो जाता है, तो रेशो एंप्रपोर्शन वस अ वरी डिफिकल्ट लेसन फॉर में, विगोज शूट करते करते इतना पसीना आता था, कभी-कभी सम्स करते करते मैं कॉंशेस में भी ने रहता था, क्यार घरमी हो रही है वो सब सोचते हुए, तो रेशूट करना पड़े था, तो बाकी सब तो ठीक था, अचलो, कमिंग बैक तो इस रेशो एंप्रपोर्शन वाला लेसन, पेज नंबर 61 ओपन करना, पेज नंबर 61 में अगर आप देखो तो प्राक्टिस सेट 4.1 में उसमें, कुष्ट नंबर 2 दिकरा आप लोगो, कुष्ट नंबर 2, वाला आप पूरा कर लेना, कुष्ट नंबर 2 में थोड़ा अलग है, वो conversion टाइप है, तो प्राक्टिस सेट 4.1 में जो कुष्ट नंबर 2 हो टिक माग कर लो, उसके बाद कुष्ट नंबर 3 में, 3rd & 5th वो टिक करो, उके, I repeat again, कुष्ट नंबर 2 पूरा कर लेना, इस इंपोर्टन, कुष्ट नंबर 3 में 3rd & 5 वो टिक माग करो, कुष्ट नंबर 5 पे जाओ जाओगे, में कुष्ट नंबर 5 पे जाओगे तो 4th & 5 उसको टिक माग करो, उके, I repeat again, में कुष्ट नंबर 2 जिसमें, इसको पूरा आपको करना है, कुष्ट नंबर 3 में, 3rd & 5th, कुष्ट नंबर 5 में, 4th & 5th, कुष्ट नंबर 5 में, 4th & 5th, I hope you all got it, इसके बाद देखते हैं, बाकी सब तो ठीक है, और मैं चाहता हूँ न, आपका extend हो जाए, तो कुष्ट नंबर 6, 7, 8 भी आपको word problem है, as you all know, थोड़ा different type है, 6, 7th & 8, उसको प्लीज आप कर लो, यह आप उटिक माग कर दो, 6, 7, 8, बाकी सब तीक है, उसके बाद जाएए आप practice at 4.2 के तरफ, textbook page number 63 पे, वाह पर, 4.2 पे, question number 2 question number 2, question number 1 will come as objective, तो आप objective जैसा आप objective जैसा आप भूल रहा हो तो आप objective लिख सकते हो, question number 1 will be asks in objectives, तो एक एक दो-दो-दो-म आक का शायद पूछ ले, लेकिन question number 2 है वो भी objective के तौर पे लेकिन, जो बौछ से students को यहाँ पर unique लगा, मुझे भी unique लगा, वो था question number, main question number 2 में, third वाला, the ratio of diagonals of square to each side, if the length of the side is 7, वो tick mark कर के रोको, उसके बाद, question number 4 में main question number 4 में, main question number 4 में, quadrilateral ABCD is a parallelogram, the ratio of angle A and B of this parallelogram is 5 to 4, find the measure of B, वो आप टिक करो, okay, और उसके बाद, उसका जो second वाला वो भी tick कर दो, the ratio of percentage of Albert and Salim वो आप इसके बाद, third, fourth, fifth, मतलब आप यह consider करके जाना है, main question number 4 जो है, first, second, third, fourth and fifth, वो पूरा tick mark कर लो, okay, वो थोड़ा सा different है, मतलब एक sums आप लोगो confusion में डाल सकता है तो इसके लिए कह रहा हूँ, और fifth और sixth भी, okay, main question number 4 पूरा five और six, उसको tick करके रखो, five और six तो पूरा, all right, यह आतक तो हो गया, फिर उसके बाद हम next practice set की दरब चले, वो है, मैं तोड़ा mic, okay, I'm sorry, I'm sorry, 4.3, 4.3 page number 70, उसमें question number 2 है, main question number 2 वो कर लेना, one वला तो easy है, one वला as per, आप समझ जाओगे तो second वाली में आपको a upon b का value find out करना है, first question में अगर आप देखो, a upon b का value 7 upon 3 दिया गया है, लिकिन question number 2 में नहीं दिया, आपको find out करना है, question number 2 को आप tick mark करके रखो, question number 2, 3, 2, main question 2 and 3, page number 70, second question and third question उसको tick करके रखो, फिर question number 4 में जाओ, उसमें कॉनसे सम मैं tick करने बोल रहा हूँ, करो, first वाला, second वाला और जो last वाला है, जो कॉनसे, sixth वाला, first, second and sixth, main question number 4 में, first, second and sixth, यह याद रखो, फिर उसके बाद देखते है, practice set 4.4, इसमें, basically क्या लिखा गया है वो important है, question number, practice set 4.4, page number 73 में, main question number 3 है, main question number 3, उसमें जो पहला वाला है, उसको tick करो, main question number 3, first one you will have to mark it important, okay, tick करके रखो, third वाला, first वाला हो गया, उसके बाद direct fourth or fifth, main question number 3 में, fourth or fifth, page number 74 आपको देख रहा है, उसमें थर्ड, fourth or fifth लिगा है, fourth or fifth वो tick करो, third one is quite okay, लेकिन जो fourth or fifth है वो थोड़ा unique type लगा मुझे, and main question number 4, okay, time repeat again, page number 73 में, question number 3 में, main question number 3 में, first वाला, turn करो page 74 की तरफ, fourth or fifth, वो tick करो, main question number 4, यह हो गया, उसके बाद है, page number 77, which is practice at 4.5, 4.5 में देखो एक चीज, question number 3, main question number 3, उसको tick करो, 3 numbers are in the continuous proportional, mean proportional is 12 and the sum of, तो वो आप टिक करो, और उसके बाद, main question number 5 में जाहिए, second वाला, main question number 5, second वाला, square plus B square, multiply by bracket open, B square plus C square, is equals to AB, plus BC the whole square, वो वाला हो गया, और सबसे last वाला, main question number 6, find the main proportion of x plus y upon x minus y, फिर x square minus y square upon x square y square, वो वाला भी टिक करो, ओके तो इस तरह से ratio proportion का lesson खतम, मतलब हमने चारो lesson discuss किया है, थोड़ा unique question, तो मैं यही पर pause कर रहा हूं, maths 1 का, all right, तो I hope आप लोगों के लिए, यह वाले चीज़े beneficial होंगे, questions, refer कीज़े, मैंने कर रहा हूं, यह importance है, बल्कि मुझे तोड़ा से अलग type लगा, इसके लिए मैंने आप से discuss किया, अब आप सभी maths 2 open कीज़े, standard 9th maths 2, pencil लेकर के बैटिएगा, let's see, यहां पर मैं discuss करूँगा, यहां पर मैं, starting के 3 lessons discuss करूँगा, हम यहां 3 lessons, I'm sorry, यहां पर मैं 3 lessons discuss नहीं करूँगा, I'm thinking of discussing 4 lessons, तो यह better होगा, क्योंकि यहां पर total 9 lessons है, तो मेरे लिए 4 lessons discuss करना यह better समझता हूं, तो पहला lesson हम open करते हैं, basic concepts in geometry, यहां पर practice at 1.1 में अगर आप देखो तो question number 4, 5 & 7, उसको आपको tick mark करना है, फिर हम आगे बढ़ते हैं, practice at 1.2 की तरफ, जिसमें page number 8 open कीजे, 1.2 का page number 8 open कीजे, वहां पर question number 5 जो है, वो tick mark करके रखो, वो भी बहुत अलग type का लगा मुझा, तरंगी type question है, तो question number 5 tick mark कीजे, question number 6 tick mark कीजे आप, और question number 6 tick mark करना पड़ेगा आपको, तो 5 & 6 आपको tick mark करना है, उसके बाद, yes, practice at 1.3 जो है आपको study करना है, यह सब तो objective के तौर पर आएगा, because आप लोगो तब उस वक ऐसा होता होगा, कि theorem के बारे में इतना knowledge नहीं था, first time था तो यह सब वही है, theorem related question type है, आप लोगो उसको theorem form में लिखना है कुछ, तो practice at 1.3 के जो दोनो questions है, आपको रटके जाना बेचा, मैं समझता हूँ कि आप रटके जाओ, क्योंकि वह एक-दो marks के लिए आजएगा, as a objective point of view में देख रहा हूँ, तो 1.3 पूरा, फिर हम next question lesson की तरफ बढ़ेंगे, जो है parallel lines, उसमें 2.1 practice set open कीजेगा, जो page number 17 पर है, page number 17 पर question number 4 है, उसको tick mark करना, page number 17, 4th वाला, यह हो गया, उसके बाद, practice set 2.2, page number 21 पर है, 21 पर question number 3, उसको tick mark करना, practice set 2.2, main question number 3, उसको tick कर लेना, फिर, main question number 3, main question number 5, main question number 6, 5 और 6 भी tick कर लेना, यह हो गया, उसके बाद, triangles का lesson open करते हैं, मैंने कितना कहा था, four lesson, right, four lessons, better है, चलो, triangles, इसमें आगर आप देखो, practice set 3.1, page number 27, उसमें question number 3 & 4, को tick mark करना, 3 & 4, practice set 3.1, 3 & 4, फिर, next page turn कीजे, page number 28, tick mark करना, 7th, 8th & 10th, okay, 7, 8 & 10, वो tick mark करो, यह हो गया, उसके बाद, 3.2 open करना, students, 3.2 में as such, इतना नहीं है, बस आपको, main question number 3, में question number 3, उसको tick mark करो, alright, main question number 3, and main question number 6, यह दूनो, 3 & 6, practice set 3.2 में, main question number 3 & 6, I am repeating that's why, okay, repeat कर रहो, तागे आप लोग, miss out ना करो, 3 & 6, 6, उसके बाद, practice set 3.3, students, वो open करना, page number 38 पे, wait a second, practice set 3.3 का, main question number 1, वो tick करो, question number 4, okay, यह दूनो, उसके बाद, 3.4 open करना, students, practice set 3.4, उसमें, देखो, मैं कांसा बोलता हूं, main question number 2, page number 43 पे, main question number 2, 5 & 7, okay, यह दूनो, उसके बाद, 3.5 प्राक्टिस सेट है, वो तो पूरा ही कर लेना, okay, page number 47 पे, practice set 3.5, उसको तो पूरा ही पूरा ही आपको प्राक्टिस करना है, वो tick mark करना, as important, यह हो गया, lesson number 3, 1, 2 & 3 completed, now we'll see, question number 4, sorry, lesson number 4, construction of triangles, okay, इसमें, practice set 4.1 है, alright, उसमें जो main question number 4 है, main question number 4, 1, 2, 3, 4, practice set 4.1 में, क्योंकि 4.2 लिगा है, error में, तो वो इने 1 कर दिया, page number 53, 4th वाला, उसको take करना, ठीक है, 4.2, page number 54, उसमें 3rd वाला, वो take करना, ठीक है, and, page number 56, 4.3 में, 2nd वाला, 4.3 का 2nd वाला वो tick कर लो, okay, तो मेरे इसाब से मुझे लगता है, इतना बस है, यह तो वीडियो, all andy हो ही चुका है, मुझे लगता है, हो गया है, वो तो कुछ है ही ने, so मैंने, maths 1 में 4 lessons, I think, so yeah, 4 lessons मैंने discuss किये, यहां पर भी 4 lessons, और rest, यह एक वीडियो बन गया, यह semester 1 के लिए मैं consider कर रहा हूं, semester 2 का रहेगा, वो मैं, अलग वीडियो में बना हूंगा, so, I hope आप लोगों को थोड़ा बेनिफिशल लगा होगा यह वीडियो, देखें, यह को इंपोर्टेंस का लब इंपोर्टेंस सम्स अगरे मैं discuss नहीं किया हूं, प्लीज, अगर आप लोगों को ऐसा कुछ offensive लगा हो गया, इंपोर्टन कोशन है तो I'm sorry, मुझे तोड़ा unique लगा मैं, आप बार बार यही कह रहा हूं, unique, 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 it's unique questions, तो मैंने जो भी मेरे से हुआ, मैंने आप लोगों को भी साथ discuss किया, so thank you so much for watching this video, अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो, तो प्लीज लाइक करना ना बूले, share it with your friends, classmates को share करना ना बूले, और चैनल पन देए तो प्लीज सस्क्राइब करके, और लोगों के आपको को भी साथ.